शुशान सिंग राजपूत मौत के मामले में CBI जाच का आज बारवातीन है। गंटे तक DRDO गेस्ट हाउस में CBI रिया से लगातार पूश्टाच कर रही है। कुल मिला कर अभी तक पिछली चार दिनों में रिया से 35 गंटे तक पूश्टाच की जा चुकी है। और माना जा रहा है कि आगी भी ये सवाल जवाब होते रहेंगे। दरसल आपको बता दे कि चौथे दिन नो घंटे के दोरान हुए सवाल जवाब में रिया परिशान हो गई थी। खबर है कि कई सवालों पर रिया असहज महसूस कर रही थी। खास कर ड्रक्स पर किये गए सवालों पर रिया थोड़ी सी नाराज लगी। बताय जा रहा है कि पहले पूछे गए सवाल को जब दोहराया गया तो रिया खीज खा गई। इसी वज़े से सवाल जवाब के दोरान CBI अधिकारियों के साथ फेस एनालिसिस करने के लिए एक अधिकारी को भी बैठाया गया था। जो कि रिया के हाव भाव को ध्यान से पड़ रहा था। वहीं दूसी तरव शुशान्त राजपूत की मौत के बाद फैन्स उनकी याद में कई सारे वीडियो और थ्रोबैक पिक्चर शेयर कर रहे हैं। इसी कड़ी में शुशान्त का एक और वीडियो तेजी से शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है। जिनमें उनकी दयालुता साफ दिख रही है। वाइरल वीडियो स्पैशल स्कूल का है। वीडियो देख कर माना जा रहा है कि ये उनकी आखरी फिल्म दल बेचार के दोरान का है। शुशान के इस वीडियो में दो स्पेशल चाइल्ड गाना गाते दिखाई दे रहे हैं जिसमें एक बच्चा कांगो बजा रहा है वहीं दूसरा हार्मोनियम के साथ साथ गाना गाते वे भी नजर आ रहा है वीडियो में आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि इन बच्चों को गाना गाते देख शुशान सिंग इमोशनल हो जाते हैं और उन्हें गले लगा लेते हैं वहीं शुशान की बेहन श्वेता किर्थी ने एक साथ दो वीडियो भी इंस्ट्राग्राम पर पोस्ट किया जिसमें शुशान के टैलेंट को भी दीखा जा रहा है बता दे कि शुशान सिंग मौत के मामले की जाच की जा रही है इस कड़ी में सीबी आई शक के दायरे में आए सभी लोगों से लगातार पूछताच कर रही है